सराईकेला-खरसावां जिले के खरसावां थाना क्षेत्र अंतर्गत हुडुंडा के घने जंगलों में नक्सलियों ने बम विस्फोट कर एक वाहन को क्षतिग्रस्त कर दिया। घटना के बाद सीआरपीएफ जवानों ने पूरे क्षेत्र की घेराबंदी कर नक्सलियों की धरपकड़ के लिए सघन अभियान चलाया। इस दौरान पुलिस और नक्सलियों के बीच मुठभेड़ भी हुई। बताया जा रहा है कि मुठभेड़ में पुलिस के तीन जवान घायल हो गए, जिन्हें इलाज के लिए रांची ले जाया गया है। वहीं मुठभेड़ के दौरान पुलिस बल को भारी पड़ता देख भागने में कामयाब रहे। हालांकि सीआरपीएफ और जिला पुलिस बल समूचे क्षेत्र में सघन तलाशी अभियान में लगी हुई है। नक्सलियों ने कच्ची सड़क पर कई जगहों पर सीरीज बम प्लांट कर रखे थे, जिनको पुलिस निष्क्रिय करने में लगी हुई है। वहीं Nuxali वारदात के पीछे दुर्दांत Nuxali महाराज प्रमाणित दस्ता का हाथ होने की आशंका जताई जा रही है। Bureau report, Punjab Kesari TV.